नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम प्रिश्ण वली 1.4 का प्रिश्ण नमबर 3 यहां पर सॉल्व करेंगे तो प्रिश्ण नमबर 3 देखिए क्या है कुछ बास्तिविक संख्याओं के दसमलब प्रसार नीचे दिये हुए हैं प्रतियक स्थिती के लिए नरधारित क कि यह संख्या परिमे है या फिर नहीं यदि यह परिमे है और पी बटे क्यू के रूप की है तो क्यू के अभाज्य गुणनखंड के बारे में आप क्या कह सकते हैं ठीक है तो हमें यहां पर तीन संख्याओं दी हुई हैं एक दो तीन हमें तीनों के बारे में यहां पर बत इसका मतलब क्या है कि कि यह जो है एक तीन बढ़ता जा रहा है इसका मतलब क्या है कि यह जो है रिपीटेट नहीं है मतलब कि यह अना वर्ति है तो इसको हम क्या लिखेंगे अनावरती असान्थ और एक संख्या क्या होती है जैसे की जीरो दसमलव यहां पर एक दो ठेक यह आ गया फिर इसके बाद में दफिर से एक दो आएगा फिर इसके बाद में एक दो का मतलब की इसमें देखिए एक दो बार बार रिपीट हो रहा है इसका मतलब क्या है कि ये जो है असांत तो है क्योंकि ये आता ही जाएगा इसका मतलब ये असांत है लेकिन आवर्ती है आवर्ती मतलब की बार बार बही संख्या रिपीट हो रही है इसमें क्या है रिपीट नहीं हो रही है इस वाले में question पर focus करते हैं तो देखिए पहला question जो है यहां पर हमें क्या बताना है देखिए सबसे पहले हमें यह बताना है कि वो संख्या परिमे है या फिर नहीं देखिए जिस संख्या का जैसे कि यह कोई संख्या है जिस संख्या का प्रसार सांथ होता है अब देखिए इसमें ना कोई रिपीट हो रहा है बस यहां पर इसका खतम हो गया इसका मतलब क्या है यह शांत है ठीक है और जो संक्या सांत होती है वो जो है यहां पर परिमे होती है ठीक है तो यह जो संक्या यह परिमे है क्योंकि इसका प्रसार सांत है तो इसके जो अभाज गुणन खंड आएंगे रूप में होगी और वाइब की पावर एंद इस रूप में होगी तब ही यह संक्याही यह सांत है तो पहला कोश्चन में सिर्फ यही बता ना था इसको आप जिस टाइप से में बोलकि है आपको दिखा रहा हूं वह आपको यहां पर लिख भी देना है चलिए अब सेकंड इस टाइप से यह क्या है यह रिपीट नहीं हो रहा मतलब कि क्या है यह अनावरती है ठीक है अनावरती है मतलब की आवरती नहीं हो रही है लेकिन यह कभी भी रुकेगा नहीं यह इसी टाइप से चलता जाएगा यह क्या हो गई असान्थ है ठीक है तो यह अनावरती अशान क्या होगी यह परीमे संख्या नहीं होगी मतलब की भटे क्यों के रूप में नहीं होगी तो इसके जो है गुरंखंड होगे वह इस फॉम में नहीं होंगे तो दूसरे question में भी आपको इतना ही बताना है ठीक आप तीसरा question जो है यहां पर देखिए ये जो खिची हुई है इसका मतलब है कि यह संख्या बार बार रिपीट हो रही है अब यह संख्या बार बार रिपीट हो रही है इसका मतलब क्या है कि यह एक असांत है ठीक तो इसका जो प्रसार है असांत है असांत है इसका मतलब क्या है यह संख्या आपरिमे है ठीक है अपरिमे है यह हम बता देंगे कि यह जो संग्या है यह आपरी में है और इसके बाद में इसका जो बैल्यू है वो भी पी बटे क्यों के रूप में नहीं होगी ठीक है यह बता देंगे इसके बाद में इसके जो गुणनखंड है वो भी पी बटे क्यों की जो बैल्यू है क्यों की जो बै योगी अगर वीडियो अपको अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिये अगले पत।